Hello and welcome to Menace in the Monk यार थोड़ी बात कर लेते हैं लिवरपूल के बारे में काफी दिन से लिवरपूल के बारे में बात नहीं किया है हमने तो वर्ल कप से दो दिन का ब्रेक है और आज लिओन के साथ मैच था जो हम पैनल्टी शूट आउट में हार गे लिओन से बट कुछ ब्राइट स्पोर्ट से गुट तो सी सम अफार प्लेयर गेट से लिए फैबियो करवाली उने गोल मारा फुटबॉल ठीक थाक सी थी मैने पूरा मैच तो नहीं देखा बट मैने थोड़े बहुत मतलब हाइलाइट देखे थे स्ट्रीम के ऊपर सो मैच ठीक थाक सा था हम वी वर नॉट वर्ट वर्यूट इंट इंट रिदम वह वापस उस एक पटिकुलर रिदम में आना वह जादा जरूरी था क्लॉप ने इंफॉर्म किया कि डार्विन नूनेज टीम को कल जॉइन करेंगे और वर्ल्ड कप के बाद सारे प्लेयर्स को एक हफ़ते का ब्रेक मिलेगा और उसके बाद तो अब्यूसली चब्विश तारिक से वी विलाव थे सीजन रिजूमीं कुछ देर इस सम्नूज वर्ल्ड जैसे हमने पहले भी पहले भी पोला है इस अगुड देशिए बिकुज आपको इफ यू लूपर एक लंबा दिस्कुशन अफकॉस हम लोग करेंगे बातीं करेंगे डाविन नूनेज इस दे बिगेस्ट एक्जाम्पल डियोगो जोटा आउट है फेब्रेरी तक इंजिरी से लूइस डियाज की भी निउस आई है उसके बारे में हम और थोड़ा बात करेंगे और एक यूनो रोबेटो फ़र्मीनो इस सीजन फोगेट अफोगेट पर्फॉ और आपको काफी options प्रवाइड कर सकते हैं तो I think if you look at the kind of contract if it's a one-year extension with not a lot of you know wage rise it makes sense because you know next season obviously some players I think Oxlade Chamberlain, James Milner, Nambi Keta उसमें शायद शामिल होगे ये सारे players we will have them off of the wages book तो definitely you know थोड़े wages free हो जाएंगे और Luis Diaz को एक बड़ी injury हो गई है he had a sort of a relapse of the old injury तो जो latest news है वो ये है कि Luis Diaz will be out till March that is a big big problem मतलब ये एक चीज़ ऐसी है जो हम बिलकुल avoid कर सकते थे this is not good news at all because March तक वो out है Jota भी February तक out है तो that means that you know we most probably will have to play our league games तो हैं उनके बिना पूरे January में maybe शायद Champions League game के लिए भी ये दोनों हमारे पास वापस available नहीं हूं as options and that is a big blow because we are obviously playing Real Madrid and it's not a good situation to be in transfers की जहां तक बात आती है last थोड़ा एक round up कर लेते हैं transfers के बारे में कुछ players का नाम आया है Bellingham of course continues to get linked but वो सागा जैसे हमने अपने lives में बहुत बार बोला है वो लंबा चलने वाला है we don't I don't think we will have a quick resolution on Jude Bellingham and of course there is the question of money देर सो मिलियन सो मिलियन जो भी उनकी price है वो कौन देता है क्या हम देते हैं ownership की बात चल रही है ownership तो however मुझे लगता है कि इतनी जल्दी resolve नहीं होगा we will have a situation where it will go on for a few months I am not I don't see it getting resolved so soon Amrabart has been another player who has been linked Cassie Edo का भी नाम मैंने पढ़ा है क्या हम January में एक midfielder लाएंगे I seriously sincerely hope हम लेके आएं because otherwise your top four campaign is in trouble हम already थोड़ा off the pace हैं और हम पीछे हैं रेस में और there are quite a few teams involved इस बार Newcastle भी involved है इस बार Arsenal तो title race में हैं there is Spurs, there is Chelsea, there is Man United, there are teams that are involved तो हम उसको lightly नहीं ले सकते हैं और हमको ये चीज़ बहुत ही clearly समझ आ गई है कि midfielder की जरुद इस team को बहुत urgently है तो हम कौन से midfielders के लिए जा सकते हैं आप हमको comment section में बताएए World Cup will return very soon and we will return with our World Cup content तब तक के लिए देखते ही हमार कॉंटेंट Cheers and up the reds झाल झाल झाल